प्राप्त सूशना में बता गया कि रस्लीम जहां की शाधी इक्राम वली के साथ इसलामी रिती रिवास के नुसाथ तीन साल पहले हुई थी जिसके चलते एक्राम वली अपनी पत्नी की सहीली के साथ तीन महीने पहले फरार हो गया था जिसके शुकायत पत्नी ने थाना मोडा बांडे से लेकर पुलस कप्तान मुरादाबाद तक की थी लेकिन कोई भी कारवाही ना होने की कारण मामला पैंडिंग में चल रहा था कि अचानक तीन दिन पहले पत्नी के बास फोन आता है और वे कहता है तुम घर वापस आजाओ इसके बाद पत्नी जब रात में अपने घर सिरसखेडा पहुंची तो पत्नी ने बुरी तरहा से पीट-पीट कर पत्नी को घायल कर दिया घरवालों को जब इसकी सुष्णा मिली तो घरवालों ने तस्लीम को घायल अवस्था में मुड़ा पांडि स्वल्थ केंदर में भड़ती कराया जहां पर उनका उपचार चल रहा है पत्ती तस्लीम जहां की परिजनों का कहना है कि वह पुलिस प्रशासन से नियार चाहते हैं कि क्राम अली को घिरफतार करके जल्द से जल्द कारवाही करें आपको बताते चले कि इस घटना को लेकर के पहले भी मीडिया में खबरे प्रिकाशित हो चुकी है लेकिन कोई भी रिजयत नहीं निकला है के पास भी गए हम मुरद अबाद में आज के अबाद आए जे हुआज लड़की के बुलाई सुबो को टैम जे के तसलीमा तुछ से में एकेले में मिलना है हमने तसलीमा ने जल्दी से हमारे धोरे फोन करा अबाद में मुझे यह केला में बुला रहे हैं मिलने की लगे है कौन इसकी पति इक्राम आली प्रकी के मेरे तसलीमा तो पर कैसे बचा आए इसको इसे हैं मैं जल्ली जल्ब हुनemit कोई इदर से सबाद में आवे तो खिर की मा मावड़की दॉ हमने चुटते हमारा हाद भी काट थी है हमने निकाला अब £ अब तुमोना ठाना में हुआ हम मैं तुम छोवं मैं है हस्पताल में है और स्पताल में लर्की भी लर्की भी अच्छा वो एकराम की अधा नद प्रॉलिस लेकर गया है हुआ अब पता ना थाना में पता ना घर लेकर एब अब बेटी के तरप कहा जी है बेटी के तमने थीक ना है आपका चाहते हो हम ये चाहती हूं जर इन सब देवे पुलीस वाला और हमें हमारे बेटी के साथ जिने उखोवे से कारवार बरिया होवे और अच्छा होवे हम यह चाहती हुँ